तो GUYS जो आपको नज़र आ रहा है यह हमारा है नियुव घर जो आप देख रहे हैं इस वक्त इदर फिर रही है हमारी मुर्गियां आप देख रहे हैं इदर मुर्गियां इदर इन्ज्वाए कर रही है अब सब्सक्राइब करता हूँ आप सब लोग खेरी से होंगे अल्लापाक आप सब को सलामत रखे तो गाइस आज मैं आपको दिखाता हूँ हमारा नियू घर कितना वो तामीर हो चुका और कितना अभी उसका काम रहता है वे को अन्दर का सारा वीक राता हूँ तो गाइज जो आपको नजर आ रहा है यह मारा नियू घर जो आप देख रहे हैं इस वक्त यह बहर का निजार रहा है जो आपको दिखा रहा हूँ तो तो माशाला बहुत फूसुरत गार है तो इसका मैं अंदर से भी आपको वियू कराता हूँ अंदर जाके जी विवर तो अभी मैं आ चुका हूँ अपने घर में तो अभी किसका अभी काफी सारा काम रहता करने वाला ना जो आप देख रहे हैं अभी इसका सेन बनेगा तो काफी सारा काम है जो करने वाला अभी रहता है अगरा से आप चाल यह हमें आप दिखा रहता हैं तो फिर उसकर बास झाल लग जागी आप देखा रहे हैं फिर उसक्ता भाद आप उसके बादा आपको सारा इसka करांूगा इद़ पिर रहिं है हमारी मुर्गियां आप देख रहे थे हुए तो ये है इसके शेहन है अंदर टैक्टर खड़ी है मारी तो यह सारा सेन है इसमें ग्राशी प्राड वगएरा हमारा इड़ादा बनाने का फिर उसके बाद और चीजें भी दर चीजें एड़ होंगी तो फिर जाब इसका टाइम आएगा तो फिर यह सारी चीजें इन्शाला वो होती रहेंगी अभी हमारा जो अंदर वाला काम है वो रहता करने वाला अंदर टाइर रहते हैं और इसके बाद दर्वाजे बगएर रहते हैं और इसके इलावा जो बाथरूम का जो काम है वो रहता करने वाला तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसका ग्रॉण फलॉर ग्रॉण फलॉर में कितरा काम अभी रहता करने वाला यह हमारा ग्रॉण फलॉर आप देख रहे हैं एक यह वाला कमरा एक यह कमरा है और उसके बाद एक यह कमरा इदर एक साथ यह कमरा है और उसके साथ यह कीचेना जो आप देख रहे हैं और इदर एक यह वाला कमरा है यह सीड़ी जारी उपर फलॉर की तरफ और इसके लावा फिरागी चलते हैं अधर किचन बनाई हुआ है दो किचन है एक यह किचन है एक उधर जो आपको अभी पहले दिखाया किचन तो और इसके साथ यह वाला ड्रेंग रूम है जो आप देख रहे हैं इदर तो इदर टैले मेंगार पड़ी है जो हमने मगवाई से उदर यह इदर खप्रेयल गी है तो बाद में इसको अरजेस कर देंगई यह टैले हैं इदर और इसके साथ इसका यह अटैच वाश रूम है जो आप देख रहे हैं इदर